सभी को राधे राधे। आइए आज हम आठ नंबर के kanha ji ka pajama बनाते हैं। इसमें देखिए यहाँ पे हम कुछ पजामा बनाकर रखे हुए हैं, रंग बिरंगा पजामा। तो ये हम थ्री प्लाई के ऊन से बनाएँगे। देखिए इस पे हम चेन लेंगे। देखिए रहा छत्तीस, थर्टी सिक्स चेन हम यहाँ पे ले लेंगे। इसके बाद देखिए इस तरह से सीधा करते हुए इसे सीधा, बिल्कुल सीधा लाते हुए इसे हम यहाँ पे जोड़ लेंगे। ये पहला चेन पे हुक को डालेंगे, फंदे लेंगे, लेकर इस पे से भी फंदे को निकाल लेंगे। जुट गया ये आपस में। अब एक दो, दो चेन ले लेंगे। इसके बाद प्रत्येक चेन से अलग-अलग डबल क्रोशिया बनाते हुए हम इस पे कुछ लाइन कंप्लीट करेंगे। इस तरह से हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। बहुत ही सरल तरीके से हम बना रहे हैं इस पजामे को। जो आप जुगल जोड़ी में kanha ji ka pajama देखती हैं वो पजामा थोड़ा अलग बनता है, वो खुला-खुला रहता है ताकि पहनाने में आसानी हो। इस तरह से हम यहाँ से लेकर यहाँ तक बुनकर सबसे पहले कंप्लीट कर लेते हैं। ये हमारा यहाँ पे कंप्लीट हो गया। अब हम यहाँ पे ये जो देख रही हैं आप चेन, इस पे लाएंगे हुक को और इस तरीके से निकालेंगे, बंद कर लेंगे। ये हो गया एक लाइन हमारा। फिर से एक दो दो चेन ले लिए। अब इसी स्थान पे हम हुक को डालेंगे और एक डबल क्रोशिया यहाँ से तैयार करेंगे। फिर से अलग, फिर से अलग चेन से एक डबल क्रोशिया। तो इस तरह से तैयार करते हुए हम इसे, ये तो पहला लाइन हमारा कंप्लीट हुआ, ये दूसरा लाइन हो रहा है। ये हमें एक दो तीन चार पाँच, पाँच लाइन में हमें कंप्लीट कर लेना है। तो चलिए हम पाँच लाइन में पहले इसे बनाकर कंप्लीट कर लेते हैं।
तो देखिए यहाँ पे हम पांच लाइन बनाए, एक दो तीन चार पाँच, पाँच लाइन बना लेने के बाद में अब ये हम लिए थे थर्टी सिक्स हमारे पास ये था यहाँ पे डबल क्रोशिया। तो यहाँ पे अब हम देखिए ये इसका हम आधा करेंगे तो अठारह होगा, तो अठारह होगा तो ये यहाँ एक पे हम ले आएंगे, बिल्कुल एक पे लाएंगे, ये इस तरीके से, इस तरीके से। और इसे हम देखिए यहाँ पे हम बांटे हुए हैं, दोनों में आधा आधा किए हुए हैं। इस तरफ आपको अठारह मिलेगा, इस तरफ अठारह मिलेगा, बीच से हम हुक को डाल दिए हैं और इसे यहाँ पे निकाल लेंगे, एक चेन ले लेंगे इस तरीके से। अब देखिए अब हमें क्या करना है, अब एक और चेन लेंगे, दो चेन हो गया। इसके बाद यहाँ से हम हुक को डालेंगे और एक साइड का पाँव बुन लेंगे। देखिए इस तरीके से आप डबल क्रोशिया भी यहाँ पे गिन सकती हैं, दो तीन चार पाँच छ सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह और ये जो हम दो यहाँ चेन लिए हुए थे ये एक हो गया अठारह, तो यहाँ लाकर इसे हम जोड़ देंगे। जोड़ने के बाद दो चेन ले लेंगे, एक दो, दो लेने के बाद फिर से हम यहाँ से बनाना शुरू करेंगे। ज़्यादा हम इस पर नहीं घटाएंगे यानी कम नहीं करेंगे पाँव यहाँ पे हम ज़्यादा, हम चाहेंगे कि बराबर ही रहे, अगर कम होता है तो एक दो कम हो। तो इसे हम पांच लाइन में बनाकर कंप्लीट करेंगे, यानी ऊपर पाँव बनाने से पहले पांच लाइन बनाएंगे, पाँव बनाने के, के बाद ये चीज़ बना लेने के बाद में पांच बना हम बनाएंगे पांच। और जो हमारे kanha ji यहाँ पे बैठे होते हैं तो उनका ये चीज़ फैला होना चाहिए, इसीलिए हम यहाँ पे देखिए कमर आप देख रही हैं, कमर और ये दोनों हम बिल्कुल इसका चौड़ाई हम एक समान लिए हुए हैं। जैसे कि आप यहीं पर देख लें, यहाँ पे देखें दोनों का चौड़ाई हम एक समान लिए हुए हैं। बाद में हम डोरी डाल लेंगे, एक अलग कलर से यहाँ पे एक डबल क्रोशिया यहाँ पे बना लेंगे, एक लाइन डबल क्रोशिया डोरी डाल लेंगे। डोरी डालने के बाद इसे हम टाइट कर लेंगे। तो इससे क्या होगा कि आपको यहाँ पे ये नहीं कि अगर यहाँ आपका छत्तीस या अड़तीस पड़ रहा है डबल क्रोशिया तो यहाँ पे हम पैंतीस रखें या तीस रखें, ये नहीं करना होगा आपको। आप एकदम बिल्कुल सेम चेन लेते हुए इसे बना ले पाँच लाइन में, इसके बाद आधा आधा बांट लें। बांट लेने के बाद में फिर एक, दो, तीन, चार, पाँच पाँच लाइन बना लें और इस तरह से यहाँ पे आउटलाइन दे लें। देखिए एक पाँव में हम आउटलाइन दिए हुए हैं, ये दूसरे पाँव में आउटलाइन दिए हुए हैं और यहाँ पे हम ये एक लाइन डबल क्रोशिया ऊपर से बुन दिए हैं और इसी पे हम डोरी डाल दिए हैं। तो इस तरह से आप ये pajama को बना सकती हैं। तो देखिए जैसे कि अब हम क्या करेंगे, इसे यहाँ पांच लाइन बुनकर कंप्लीट करेंगे, फिर इस पाँव में भी पांच लाइन बुनकर कंप्लीट करेंगे। तो चलिए इसे हम कंप्लीट कर लेते हैं और इस तरफ से एक डबल क्रोशिया, एक डबल क्रोशिया, देखिए ये एक डबल क्रोशिया हम बुनकर कंप्लीट कर लेंगे एक लाइन में और इस तरह से हम दे लेंगे डोरी यहाँ पे। तो इतना चलिए हम कंप्लीट कर लेते हैं। तो इस तरह से देखिए हम यहाँ पे इसमें डोरी बनाकर डाल दिए। डोरी बना लेने के बाद में एक साइड का पाँव में हम ये बना चुके हैं। अब दूसरे साइड का पाँव देखिए किस तरह बनाएंगे। सबसे पहले तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच लाइन इसे कंप्लीट कर लिए। अब देखिए अब हम यहाँ पे उनको दूसरे कलर से जोड़ लिए हैं। जो भी कलर आप देना चाहती हो जोड़ लिए हैं। जोड़ने के बाद यहाँ पे हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये रहा एक डबल क्रोशिया, जोड़ने के बाद एक डबल क्रोशिया और ये रहा दो डबल क्रोशिया। दो डबल क्रोशिया बनाने के बाद में देखिए अब हम यहाँ पे तीन में, यानी एक ये रहा, एक दो तीन, तीन तीसरा में लाकर हुक को हम फंदे इस तरह निकालेंगे, जोड़ लेंगे यहाँ पे, ये जोड़ लिए। अब देखिए फिर से दो चेन लेंगे, फिर से हम डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक और ये एक, दो, दो डबल क्रोशिया बना लिए। फिर से एक दो तीन, आप चाहें तो दो के बाद भी डाल सकती हैं, चाहे तो एक दो तीन, तीन के बाद भी डाल सकती हैं। डालकर इसे हम बंद कर लेंगे। फिर से एक दो, दो चेन लेंगे, फिर से दो डबल क्रोशिया बनाएंगे यहाँ पे, एक और ये रहा एक, दो डबल क्रोशिया हो गया। अब फिर से हम एक दो तीन, तीन के बाद यहाँ पे लाके बंद करेंगे, फिर से दो। इस तरह से बनाते हुए हम इसे यहाँ से यहाँ तक लाकर बनाकर कंप्लीट कर लेंगे, उनको कट कर लेंगे। आपका इस तरह से ये pajama बनकर तैयार हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि देखिए इसमें से और भी हम आपको कलर यहाँ पे जो हम डाले हुए थे, देखिए कलर दिखाते हैं सब। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को इस तरह से ये pajama अच्छा लगा होगा। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।